दोस्तों, all India anganwadi news channel से जुड़ने के लिए आपको नीचे दी गई रेड कलर की सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद नोटिफिकेशन बेल बन करके आएगी, उस पर आपको क्लिक करना है। फिर उसके बाद तीन ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर आएंगे, सबसे ऊपर का ऑप्शन जो ऑल है उस पर आपको दबा ले। दोस्तों, all India anganwadi news channel की आज शाम की सच्ची खबरों में आप सब भाई बहनों का स्वागत है। पूरा वीडियो देख करके जाना, बहुत ही जरूरी सरकारी आदेश लेकर के आया हूं। आंगनबाड़ी बहनों को सुबह 9 बजे से लेकर के 3 बजे तक आप देख सकते हो नियमित रूप से उपस्थित होने के लिए आदेश निकला है। अब यहां पर सोचने वाली बात यह है कि इतनी तेजी से संक्रमण बढ़ रहा है और आंगनबाड़ी बहनों को जो है केंद्रों पर सरकार पोषण अभियान के तहत ये कार्यक्रम मनवा रही है। देखो, अगर खाने के लिए पैसा हो लाभार्थी के पास में, उसके माँ बाप के पास में, तो वाकई में बच्चा खाएगा, कुपोषित होगा ही नहीं। और रही बात साफ सफाई अभियानों की, तो सरकार जो टीवी चैनलों पे बड़े बड़े मीडिया चैनल दिखाते रहते कि रिया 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 रिया, वो ही वाला अपना सुशांत सिंह केस में पकड़ लिया, ये कर दिया, वो कर दिया। इसकी जगह यदि जागरूकता के मैसेज दिए जाएं, उसके वीडियो प्रसारित किए जाएं, तो शायद जनता को घर बैठे यहां पर जो है जानकारी मिलती रहेगी क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। और फिलहाल के लिए, और इस समय तो जब कोरोना संक्रमण इतनी बड़ी जिम्मेदार जो है समस्या हम लोगों के सामने खुद ही आंखों के सामने है, तो हम उससे निपटे या फिर पोषण अभियान मनाए जाएं। और पोषण अभियान तो मनाए जाते हैं तो वहां पर बहुत सावधानियां बरतने की जरूरत होगी। और ऐसे में आप जानते हो कि 90-90 हजार केस इंडिया में एक एक दिन में आने शुरू हो गए हैं। जी हां दोस्तों, सही सुना आप लोगों ने, 90,000 प्लस केस इंडिया में एक दिन में आने शुरू हो गए। अब यह आंकड़ा बढ़ेगा और ज्यादा बढ़ेगा, क्यों? क्योंकि अभी हाल ही में तमाम परीक्षाएं कराई गई हैं, वहां पर सोशल डिस्टेंसिंग देखने को नहीं मिली है। अब ऐसे में आप बताओ, कार्यालय वगैरह, जिला कार्यक्रम अधिकारी, महिला बाल विकास विभाग, श्योपुर मध्य प्रदेश में आदेश निकला है। ये देख सकते हो, पोषण अभियान के अंतर्गत 1 से 30 सितंबर 2020 तक आयोजित होने वाले राष्ट्रीय पोषण माह में सघन वजन अभियान चलाया जाएगा। आइए इसमें हम और बता दें क्या लिखा है। तो लिखा है कि 1 से 30 सितंबर तक आयोजित होने वाले राष्ट्रीय पोषण माह में सघन वजन अभियान कार्यक्रम आयोजित करने के निर्देश हैं। संचालनालय द्वारा दिए गए छाया प्रति भी संलग्न है। अतः आपको निर्देशित किया जाता है कि उक्त अवधि में आप अपनी परियोजना के समस्त आंगनबाड़ी केंद्रों पर संदर्भित पत्र में दिए जो है निर्देशानुसार समस्त गतिविधियों को संचालित करवाना सुनिश्चित करें। उक्त अवधि में सभी कार्यकर्ताएं और सहायिकाएं प्रातः 9 बजे से लेकर के 3 बजे तक नियमित रूप से उपस्थित रहकर योजना अनुसार कार्रवाई संपादित करें। देख लीजिए, ये है सब कुछ। अब ऐसे में हमारी समझ में ये नहीं आता, एक तरफ छत्तीसगढ़ सरकार ने केंद्र भी खोलने का ऑर्डर निकाल दिया। अब यहां पर गांव के बच्चे हैं, आंगनबाड़ी गांव से रिलेटेड है, यानी जमीन भूपटल पर आंगनबाड़ी है। बच्चा संक्रमित होगा, बीमार होगा, कुछ भी होगा तो कौन जिम्मेदार होगा? आंगनबाड़ी जिम्मेदार होंगी। क्यों? क्योंकि लाभार्थी का माँ बाप कहेगा इन्हीं ने तो केंद्र खुलवा करके वहां बैठा लिया है, बुलवा लिया है, खाने के नाम पर मिलता कुछ नहीं और ये सब हो रहा है। वो चीजें जो खाने के लिए, कुपोषण मिटाने के लिए सरकार कह रही है, उसके लिए उनके घर के माँ बापों को पैसा भी तो दिया जा सकता है, या माँ बाप को सीधा THR ration, दाल वगैरह सब भेजा जा सकता है। लेकिन फिर क्या ऐसी नौबत आई कि केंद्रों पर आओ, वहीं पर गर्म खाना जो है खिलाया जाएगा।
तो ऐसी चीजें इनको आप लोग समझिए अपने अपने स्तर से और आवाज को उठाइए। मैं चाहता हूं कि केंद्र ना खुले और केंद्रों पर बच्चों को ना बुलाया जाए। इस तरह के कार्यक्रमों को थोड़े समय के लिए टाला भी जा सकता है। रही बात जागरूकता अभियानों की, तो आप उसे मीडिया चैनलों के माध्यम से करवाइए, सोशल मीडिया के माध्यम से कराइए। देखिए आज जमाना कोई दूसरा है। देखो यहां पर हम सच बता दें, इंसान के पास पहनने के लिए कपड़ा भले ही ना हो, लेकिन शौक पूरी करने के लिए एक बढ़िया मोबाइल इंसान जरूर रखता है। ये कड़वी सच्चाई है, बहुत से लोग शायद नकार दें, लेकिन हकीकत यही है। खाने के लिए एक वक्त की इंसान रोटी कम खा रहा है इस समय, लेकिन दूसरे की देखा धुनी में स्मार्टफोन जरूर रख रहा है। तो आप सोशल मीडिया के जरिए लोगों को जागरूक करिए कि आप खाने पीने पर ध्यान दें, इन चीजों पर ध्यान दें, और जो मीडिया चैनलों को बड़े बड़े बताओ कि जो है बेकार की खबरों को छोड़ करके कुछ अच्छा देश के लिए करो, शिक्षा रोजगार के मुद्दों को उठाओ, साथ ही साथ जो है कुपोषण को मिटाने के लिए आप संदेश दो। लेकिन नहीं, वो दिखाएंगे क्या, कभी हिंदू, कभी मुस्लिम, कभी ये मंदिर, कभी मस्जिद, कभी तो आपका रिया जो है चक्रवर्ती, उनको पकड़ेंगे, उनसे पूछताछ करेंगे, बस यही चलता रहता है। रोजगार मांगे युवा, उनकी समस्याएं साइड में धरी रहती हैं। ये सब आप लोगों के लिए कड़वी सच्चाई है। अब आगे आपको बता दें, देख लीजिए दीपिका बहन है हमारी रायबरेली से, उन्होंने ये मैसेज किया, उनके वहां पर भी ये चीजें कुछ बताई जा रही हैं। ग्राम पंचायत का नाम, आंगनबाड़ी केंद्र का नाम, बच्चे का नाम, बच्चे का लिंग और बच्चे की जन्म तिथि, बच्चे का वजन, बच्चे की लंबाई सेंटीमीटर में, माता का नाम, परिवार का राशन कार्ड बना है या नहीं, मनरेगा जॉब कार्ड है या नहीं, अंतिम बार स्वास्थ्य जांच कब कराई गई, ऐसे चीजों पर प्रारूप मांगे जा रहे हैं। यानी इन कालमों पर आपको जानकारी देनी है। सुबह मैंने एक आदेश भी आपको दिखा दिया था जिसमें मैंने सारे प्रारूप यानी दिखाया था, कालम भी बताए थे। देखिए 11 से 14 वर्ष की इसको जो है किशोरी स्कूल ना जाने वाली, जिनका दाखिला स्कूल में इसी सत्र में हुआ है, उनकी सूची बना करके देनी है। साथ ही अतिकुपोषित बच्चों की किशोरी की यह सूची कल ही बना करके ब्लॉक में जमा करें। ऐसे ऐसे आदेश आ रहे हैं, इसी के आधार पर कॉलम बनाना है, सैम मैम बच्चों की सूची बनाना है, लाल एवं पीले वालों की वजन लंबाई करके देना है। ये सारे कार्यक्रम देने हैं, जबकि हर कोई जानता है कि आंगनबाड़ी केंद्रों पर ना तो वजन की मशीनें पर्याप्त मात्रा में हर किसी बहन के पास में है, ना ही लंबाई नापने की जो है यहाँ पर यंत्र। तो ऐसे में क्या करें, मैंने फर्जी में ऐसे तौल तौल करके बच्चों के वजन दे देंगी, ऐसे उठा उठा करके बस कितना हुआ 8 किलो, कितना हुआ 9 किलो, रख दो, चढ़ गया, बस ये होगा। इससे कुपोषण नहीं मिटेगा, इससे सही आंकड़े नहीं जाएंगे। तो पहले व्यवस्था कराई जाती बहनों को वजन मशीनों की, तमाम चीजों की जिनकी बुनियादी जरूरत थी, लेकिन ये सब चीजें साइड में है। सरकार भी जो है खाली पुलाव का सर्वे करवाना चाहती है। सुधांशु भाई, हम लोगों से डीबीटी का फॉर्म भराकर वेरिफिकेशन कर दिया है, लेकिन पैसा नहीं आ रहा है। अधिकांश लोग बता रहे हैं कि पैसा नहीं आ रहा है। ऐसे ही जो है यहाँ पर हम लोगों का सरकार वगैरह द्वारा शोषण हो रहा है। हाँ जी, ये आप देख लीजिए, लिखा है हाजीपुर वगैरह ग्रामीण वैशाली बिहार से। तो बिहार से बहन ने मैसेज किया डीबीटी को लेकर के, सरकार ने बहुत कुछ कहा, बहनों ने डीबीटी करवा दिया। अब लाभार्थियों के खातों में पैसा नहीं सरकार भेज रही है और लाभार्थी आंगनबाड़ी को परेशान कर रहे हैं। अब यहां जहां इस तरह से कमियां हैं तो वहां से सुधार की जरूरत है।
आवाज उठने के बाद भी कोई ध्यान नहीं देता है। क्यों? क्योंकि बिहार सरकार, नीतीश सरकार चुनाव में अपना बिजी है और इसीलिए इन सब चीजों के बाहर कुछ आवाज ही नहीं जो सुनाई दे रही। आगे देख लीजिए अगला मैसेज, ये एक और बहन है, ऐसे बिहार में उन्होंने अपना धरना प्रदर्शन भी किया है, देख सकते हो रैली टाइप की गलियों में। आगे एक और मैसेज देखिए, खगड़िया से बिहार से बहनें हैं, उन्होंने अपना ये प्रचार प्रसार धरना प्रदर्शन किया अपनी मांगों को लेकर के। ये देख लीजिए उनकी खबर भी अखबारों में छप के आई थी। 17 सूत्री मांगे हैं। दरअसल बिहार में इन बहनों की धरना वगैरह सबका चल रहा है। आगे बता दें, ये देख लीजिए और आया है, 7 से अनिश्चितकालीन जो है बंद रहेंगे आंगनबाड़ी केंद्र। तो बिहार में आप सबको मैंने बहुत दिन पहले बता दिया है कि बिहार में अनिश्चित काल के लिए यूनियन ने यहां पर कह दिया है। मैंने यूनियन का वो लेटर भी दिखा दिया था ऑफिशियली कि यहां पर बहनें जो है वहां पर 7 से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर रहेंगी और ऐसे में आंगनबाड़ी केंद्र बिहार में अनिश्चित काल के लिए बंद है। साथ ही बताना चाहेंगे आज का वीडियो कैसा लगा, पसंद आया है तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल दबाइए। और एक बात बिल्कुल मत भूलना, आंगनबाड़ी केंद्रों पर जो पोषण माह के कार्यक्रम बनाए जा रहे हैं, यकीन मानिए यदि इससे कोई बच्चा, किसी का माँ बाप का यानी बच्चा अगर संक्रमित होता है या माँ बाप ही मान लो गर्भवती महिलाएं ही खुद आती हैं और वो संक्रमित हो जाती हैं, तो ऐसे में बहुत ज्यादा समस्याएं होंगी गांव लेवल पर। और मैं एक और आपको सच्चाई बता दूं, कड़वी है, जिसका लेख देखो कोई सबूत या साक्ष्य तो है नहीं। अब ये चीजें कुछ होती है गुप्त टाइप की, वो मैं आपको बता रहा हूं। आगे आने वाले समय में आप लोगों को कि 5 व्यक्ति पर एक व्यक्ति मुश्किल से जो है यहाँ पर 5 व्यक्तियों पर एक व्यक्ति की डेथ होगी। कारण हम आपको बता दें, जो आपका इटली हो गया, अमेरिका हो गया, इनसे भी बदतर हालात इंडिया के आएंगे अगले 25 से 30 दिनों में। कारण है 90-90 हजार एक दिन में केस आ रहे हैं और इंडिया के पास 1 लाख या 1.25 लाख, बस इससे ज्यादा वेंटिलेटर नहीं है, इससे ज्यादा जो है आईसीयू वाले वार्ड नहीं है इंडिया में। अब आप खुद बताओ, जब एक दिन में ही इतने इतने केस आ रहे हैं तो कैसे क्या सरकार करेगी? क्या एक दिन में आईसीयू वाले वार्ड में शिफ्ट करने से क्या कोई इंसान तुरंत बाहर ठीक होकर के निकल आएगा? 10-10 15 दिन इंसान पड़ा रहता है, तब तो मुश्किल से घर वापस आता है। अब आप अपने स्तर से सोचो कि वो समस्या कैसी होगी, वो मंजर कैसा होगा आने वाले 25-30 दिनों में। जब आप लोगों को आज ही हम बता रहे हैं कि जब एक एक दिन में 90-90 हजार केस आने शुरू हो गए हैं और ऐसे में ये बढ़ रहा है और स्वास्थ्य सुविधाएं सरकार नहीं दे पाएगी और वैसे भी नहीं है, इसीलिए तो देख रहे हो घर में क्वारंटीन करने के लिए कोरोना पेशेंट को भेज दिया जाता है। पहले पॉजिटिव रिपोर्ट आती नहीं थी तब भी उठा ले जाते थे, अस्पतालों में रखते थे। अब सिचुएशन बदल गई है, अब कोरोना पेशेंट भी है तब भी घर जाओ और घर में ही रहो और कुछ होना है तो वही होगा जो भी होना है। तो ये सब चीजें हैं जो आप लोगों को समझनी है। आने वाला समय ज्यादा गंभीरता भरा रहेगा, तो हम क्यों ऐसे में ये पोषण कार्यक्रम इन पर ध्यान दें। अरे बच्चों को आप ऐसे ही जो है जागरूकता फैला दो, गांव में माइक लेकर के लोगों को भिजवा दो और कह दो कि ये सब हो गया। लेकिन आंगनबाड़ी केंद्रों पर आप खोल करके बैठे महीने 9 से 3 कार्यक्रमों को आप मनाएं, ये सब चीजें जो है समस्या भरी रहेंगी। सरकारें ध्यान नहीं दे रही है, सरकारों का ध्यान कहीं अलग अलग है। क्यों? एक तो जीडीपी इतनी ज्यादा गड्ढे में गिर गई, उसको उससे बचने के लिए तमाम अलग मुद्दे, जो रोजगार युवा अलग मांग रहा है, वो अपना चिल्ला रहा है, तो कहां कहां क्या क्या हो। लेकिन आप सबको ये सोचना होगा, जान है तो जान है, कमाने के लिए अभी पूरी जिंदगी पड़ी, आगे भी आप कुछ कर सकते हो। तो हम ऐसे कामों को बढ़ावा ना दें। विरोध करना है तो इन चीजों का करो, कामों को लेकर के। क्यों? क्योंकि यहां पर समस्या खड़ी होंगी। अभी देखा छत्तीसगढ़ में स्कूल खोले गए हैं, जिसका भी निगेटिव जो है यहां पर असर आएगा अपने देश में, देख लेना कोरोना को लेकर के। कारण यही है कि इतने ज्यादा केस जब ऐसे ही बढ़ रहे हैं तो यहां पर जब गतिविधियां होना स्टार्ट हो जाएंगी तब तो और ज्यादा केस आएंगे, और ज्यादा केस आएंगे तो आपको पता है इंडिया में कितने आईसीयू वार्ड हैं और कितने क्या जो है लोगों को सरकार स्वास्थ्य सुविधाएं मुहैया कराएगी, क्योंकि पेशेंट जितने सुविधाएं वाले वेंटिलेटर्स वगैरह हैं, आईसीयू वार्ड हैं, उतने तो एक दिन में उससे ज्यादा ज्यादा तो केस आ जाएंगे। अब किसको हटाएंगे किसको रखेंगे, वही होगा जिसके पास पैसा ज्यादा है, सत्ता में है, उन्हीं के जो है परिचित के या वही लोग, बस उन्हीं को सुविधाएं मिलेंगी जो मिलेंगी, और वो भी धीरे धीरे खत्म ही होंगी। तो ऐसे में आप लोग अपने अपने दिमाग को लगाओ, दौड़ाओ और सोचो। अभी वो समस्याएं अलग थी जब 100-100 200-200 केस आ रहे थे पूरे भारत में, आज 90-90 हजार केस भारत में आ रहे हैं। और ऐसा नहीं है कि लोग नहीं मर रहे हैं, लोग मर रहे हैं, ये हकीकत है। आप लोग थोड़ा सोचो, समझो और देखो इधर उधर। टीवी पे नहीं दिखाया जाएगा, क्यों? क्योंकि टीवी वाले वही दिखाएंगे जो सरकार उनको दिखाने के लिए बोलेगी। अगर वो कहेंगे 90,000 प्लस केस आ रहे हैं भाइयों बहनों इंडिया में, 2-2 3-3 हजार लोगों की डेथ हो रही है, ये कहेंगे ना, तो उल्टा जनता इनसे सवाल करेगी आखिर ऐसा क्यों है, आपने कैसी योजनाएं बनाई थी जो इसको रोक नहीं पाए हैं, और इतनी बार लॉकडाउन किया, इतने लोगों को पीटा, तब भी कुछ नहीं हुआ। तो समस्याएं चारों तरफ से, और यहां इसमें गलती कहीं ना कहीं जनता की भी है। और खुला सब कहीं जाओ घूमो, कुछ लोग तो मानते ही नहीं है, नियमों का पालन नहीं करते हैं, बस यही सब हुआ है। बहुत से लोगों को तो भरोसा ही नहीं है। सोशल मीडिया में मैं देख रहा हूं लोग कह रहे हैं कि सब फर्जी है, कोरोना है ही नहीं, सब ऐसे ही चल रहा है। वाह भाई वाह, कैसे लोग हो भाई। यहां पर समझाना चाहते हैं समस्या बहुत बड़ी है, आप सरकार पर निर्भर मत रहो। और वो पहले ही कह चुके हैं मोदी जी की यहाँ पर जो है, यहाँ पर आप आत्मनिर्भर बनो, मतलब अपने जिम्मेदारी अपने कंधों पर लो। उनके हम शब्दों से खुश हैं, आत्मनिर्भर बनो, वो किस नजरिए से था, कोरोना को लेकर के था। लेकिन यहाँ पर खुद सोचना है, हम उनके भरोसे वैसे भी नहीं रह पाएंगे, वो कहें या ना कहें फर्क उससे नहीं पड़ता है। क्यों? क्योंकि सरकार वो सुविधा दे ही नहीं पाएगी, तो हम क्यों जानबूझ करके वो चीजों में जाएं जो हमें आगे दिक्कत करें कि हमें जो है अस्पताल में सुविधा नहीं मिल पाई या कुछ भी। तो आप पहले ही सचेत हो जाओ ना, इसके लिए आपको जागना पड़ेगा। और मैं चाहता हूं कि ये केंद्रों पर रह करके कार्यक्रम ना मनवाया जाए, केंद्रों पर लोगों को ना बुलाया जाए, चाहे गर्भवती महिला हो चाहे छोटे बच्चे हो, यदि संक्रमित होते हैं तो वो जान से जाएंगे। आगे आने वाले समय में आप देख रहे हो कोरोना पेशेंट बढ़ रहे हैं, अब ये हकीकत तो कोई छिपा नहीं सकता है। भले ही आज लोग आरोप लगाए लेकिन कल वो केस तो आएंगे। मैंने 2-3 महीना पहले भी आपसे कहा था एक दिन ऐसा आएगा जब 40-40 50-50 हजार केस आएंगे। एक बार ये भी कहा था जब लाख लाख केस आएंगे, वो भी दिन दूर नहीं है। और आज मैं फिर कह रहा हूं 1 लाख प्लस केस आएंगे और वो भी दिन दूर नहीं है। तो अभी इंतजार कर लो, चाहे अपनी सावधानियां बरत लो, मर्जी आपकी है। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे आपको अगले वीडियो में कल सुबह।